कोई भी योगी को देखना जब भी उसाधना करते हैं तो ऐसे नहीं बेड़ते हैं ऐसे बेड़ते हैं यह योग मुद्रा इसमें क्या होता है कि मारी डीट की अड़ी में जो बाल जितना छे दे अच्छा भोजन खाते तो रस बनता है रस का खुन बनता है खुन का मास बनता है मास का मेदा बनता है मेदा का मज़ा बनता है मज़ा के हड़ियां बनती है और हड़ियां के बाद में दिवी सक्ति बनती है वो हमारी मेमोरीज को तेज खरती है उसको कहते हैं अमीरस और अमीर सच चड़ना चाहिए वो चड़ता नहीं है और एक और प्रतना है जब भी आप उपवास करो भगवान से कुछ धन दौलत मत मांगिए भगवान को ऐसे बोलिए कि है प्रभू मैं किसका अच्छा कर सकूं मैं किसकी जिंदिगी में खुश्यां ला सकूं मेरे परिवार को जो भी मेरे पास में आए प्लेश पॉइंट होके जाएं वो खुशी मांगी भगवान से क्योंकि देखे हैं हमारे पास ज्यादा उम्मर नहीं है सो साल की उम्मर होती है उसमें से पच्चास साल रात में निकल जाते हैं कितना आदा नुक्सान तो अब पच्चास साल अमरे को दिन मिलते उसमें करया करना improvements के रहें अगये ऐसा काम कीजी ए एक पिटा काम कीजिए कि हम दुनिया से चले जाए तो अभि हमारा नाम दुनिया के किन परामेसा निक्सान करमकी को क्या करते बिश्वाखत जीवन जीते माराज कोई दो बैने थी पीता जीन उनको पड़ाया लिखाया संसार को आगे बढ़ाना चाहते हो तो बड़ी बाली को साधी करवादी और छोटी बाली को संत बन गई दोलों अपनी जगह सही है जिसने साधी नहीं कि उस बाई ने भगवान को अपना पती मान लिया और जिसने साधी की उसने अपने पती को भगवान मान लिया समझ में अरग नहीं है जिसने साधी नहीं कि उसने भगवान को भगवान मान लिया और जिसने साधी की उसने अपने पती देव को भगवान मान लिया अब मारा दोनों अपनी जगह सही है कोई संत आते हैं किसके दुआर पे दोनों अपनी जगह से ये वो बक्ती कर रही है ये पती की सिवा कर रही है माराज समय के संजों पे आग लग गई बड़ी बेहन को पता चल गया खाना बनाते बनाते कि मेरी बेहन मुसिबत में पड़ गई है नगरी के चारों तरफ आग लग गई है कितनी दूर बारा कोस दूर आज के टैम में 36 किलो मिट दूर बारा कोस दूर आग लग गई अब उस आग को बुझाए कौन पूरा गाउं का पानी खतम हो चुका है वो दोड के अपने पती के चरणों में जाके पड़ी ये मेरे पती देव मेरी बेहन चल जाएगी और पुरी नगरी राख हो जाएगी पती देव में क्या करू जैसे पती के चरणों को दोब कर पानी का लोटा लेकर दोड के बार आई और एक ऐसे गोड़ गोड़ लिकार करके उस लिकार पर पानी जाटके वो बोली है ब्रभू ये काम आपने कर दिया कोई संत वहां पर खड़े थे उन्होंने बोला बाई क्या किया किया कि कुछ नहीं किया गुर्देव बारा कोश दूर सत्सन चल रही है वहां पर आग लग मैंने यहां पर आग बुझा दी माराज जी हसने लगे कि क्यों ऐसे बेकार बात करती है एक लोटा पानी यहां डाला और आग वहां बुझ गई कि गुर्देव अगर आपको विश्वास नहीं है आप जाके देख लिजिए जैसी माराज जी गए देखा सच में आग बुझ ऐसी हुई है तो गांवलों को बोला कि आग बुझी कैसे यह बूझ गई या बुझ गई कावन ने बोला हमारा पानी तो फुरा खतम हो गया मरने का मोगा था पता पता नहीं अच्छा नक आग यहां आके कैसे लुक गई उसने मनी-मन उस राइसती को प्रणाम किया क्ये सत अगर तुनी होती तो ये वश्ती जल जाती नगरी को बोला यां मत करो जिसने आग बुजे उसके धर्षन करो सब आए जिसने साधी की उसको प्रणाम किया अब छोटी बेहन जो संत बनी न उसके मन में दूविदा आ गई कि मेरी बेहन ने साधी करके वो करके दिखाया जो मैंने मैरी जिंदीगी में नहीं किया उसने बोला बाई मैं तो साधी करूगी वो बोली बेटा साधी करने चीक है पर तो निपाना बहुत मुश्किल है वो बोली नहीं कैसे भी हो जाए मैं साधी करूगी अब मराज उसने बोला जाओ सुबे में ये थाड लेके जाओ जो भी मिले वो तेरा पती होगा जैसी गई तो विकलान आदमी मिला जो पैर काम नही कि मैं कितनी स्पाट हो मैं कितनी सुंदर दिखते हो कितनी ब्यूटिफूल हो और ये ये तो भीका रही है इसके साथ मैं साधी कोन करें वो वापस आदी बेहन ने बोला क्या हुआ कि बेहन क्या बोलो सामने सब लड़किया ही लड़किया मिली मुझे अब लड़कियों से और जैसे वो गई वोही विकलांग वापस मिला माला पैना दी पति मान लिया उसने बोला किया पदेव आप मेरे पती हो मेरे पती परमेसर हो मैंने आपको पति मान लिया तो उसने बोला कि देख तू पचीस साल की मैं पचास साल का बुड़ा आदमी और कहां फसा रही मुझे कि नहीं पती देव मैं फसा नहीं हूं मैंने आपको पती मान लिया है कि मेरी तीन आदते हैं तुझे चाहिए तो तुझ घर पे ले जा सकती है नहीं तो मुझे यह देता हूं यह तीनों चीज कबूल हो तीन बात कबूल हो तो मुझे अपने घर पे ले जाना नहीं तो मुझे यह चोड़ दे वो बोली पती देव आपका बचान मेरे शिर पे आपका बचन कभी खंडित नहीं करूंगी लेके गई साम का टाइम हुआ बोली लाव सराब ले ऐसे करते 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 12 वरस बीद गए देवियों पर उस इस्त्री ने कभी नहीं बोला कि पती देव मेरे में कमी क्या है जो आप मुझे छोड़ के पर इस्त्री के साथ में रहते हो कभी नहीं बोला एक दिन समय का संजोग पती अंदर चला जाता परसाद आई तो वापस वो गोमती है तो याद आ गया कि मेरे पती देव ने जाना का तो बोला ही नहीं वो ही खड़ी रे गई परसाद आया वो पाइप का पाणी शीर पे गिर रहा है भगवान का शियासन रात को भगवान की नीद खुर गई भगवान ने बोला जा नारद मर्तिव लोग में मेरा कोई भक्त दूखी है आते तो वो बाई दूखी बाई को बोला तुझे भगवान बुला रहे है वो बोली नहीं नारद जी मेरे प्रभू तो अंदर है मेरे पती देवी मेरे भगवान है अब सुबह में वो पती देव बाहर निकला तो नारद जी ने बोला कि आपको भी भगव तो भगवान को बोला प्रभु यह तो शारी नगरी को बोल रही है तो उसने बोला इस सत्य को इस यासन के हाथ लगा दे पूरी नगरी शुरग लोग चली गई यह सत्य घटना बता रहूं वुचेन नगरी का वुचेन नगरी एक बार राजा भिक्रमा दित्य लेके गया कि वच्छन से और कर्मों से कि इन रूप में पती को भगवान मनों मन से भी मानों वच्छन से भी मानों और अपने कर्म से भी मानों हम न थू टाइम परोटी खाते हैं और नाइटाими पर हिमारी सरीर का ख्याल रखते है इस पोडे के साथ में पता हैं टाइम पे खाना नहीं देते कौन कौन ऐसे मापूरी से जो एक बच पांच मिनट पे खाना खालेते हैं कि यहां पे कोई सेट ऐसे जै हो कितने नसीब वाले आप लोगे ना आप लोगे मार वाड़ा जुरूर खा सके क्यों वटे एक जोटी दे जाए अन अटे के गरां के गरां के तीन वजियो खाऊं ए राम जी यह मतिकरो भाई थाने राम जी दियो तो टेम मात पहली गरां ने क कितनी असी प्रसेंट दवाय नी आएगी बीमारी क्यों आती पता है ताइम पे प्रसाद नहीं लेने के कारण सरीर शिकूड जाता है नसे शिकूड जाती है फिर बाद में वो जब्रदस्ती नसों में धक्का लगता है और बीमारीया पैदा होती है यह ज्यान लोग तो टा